कुछ लोग ऐसे होंगे जिनका चेक हर तीन महीने में डबल हुआ है, दस हजार से बीस हजार पे, फिर बाईस हजार पे, फिर अट्ठाईस पे, फिर बत्तीस पे, और मेंटेन होते होते अप होता चला गया। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनका चेक एक साल पहले जहां था आज भी वही है। मेरे दोस्त, एक चीज मैं आपको बताऊं, यह बात सही है कि जिनका चेक आज से एक साल पहले जहां था वहां पे है, उनको अपना लेवल मेंटेन करने की जरूरत है। यस, पर लेकिन हमारे यहां इस इंडस्ट्री के अंदर लोग दो तरीके से लेवल मेंटेन करते हैं। आपको आज के बाद ये डिसाइड करना है कि आपको कौन से तरीके से लेवल मेंटेन करना है। पहला लेवल मेंटेन ये होता है कि जब कोई आदमी टोपाज बन जाता है और आपके दस का दम ट्रेनिंग करते हो तो टोपाज की आपके शहर में बड़ी वैल्यू होती होगी, दस का दम कर रहे हो। रूबी स्टार की अच्छी वैल्यू होगी, सफायर की अच्छी वैल्यू होगी, या कोई और बड़ी ट्रेनिंग होती है तो यहां जो डायमंड बैठे होंगे उनकी अच्छी वैल्यू होगी। लेकिन फर्क इस बात का है कि आप लेवल किस तरीके से मेंटेन कर रहे हो। एक लेवल तो यह मेंटेन होता है कि मैं रूबी स्टार बन गया, मेरा खाना रूम में आना चाहिए। ये भी तो लेवल है यार, मैं फ्रेशर के बीच में खाना थोड़े खाऊंगा। एक लेवल तो मेंटेन ये करने की जरूरत है कि जब मेरी एंट्री हो तो फूल माला झंडे वंडे के साथ धमाकेदार होने चाहिए। एक लेवल ये मेंटेन करना है कि अपलाइन भी मुझे ये लेवल के हिसाब से बात करे, मेरा लेवल बहुत अच्छा है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि रियली हम लोग इस लेवल को मेंटेन करने के लिए नहीं आए हैं। अब याद रखिए, दुनिया में आपकी लास्ट पहचान और आपका लास्ट वजूद आपकी कामयाबी और आपकी सक्सेस ही है। आपका कोई भी लेवल हो, जिस दिन आपका rank पीछे रह गया उसके बाद में उस rank की वैल्यू है, ना कि आपकी वैल्यू है। इस दुनिया में इंसान की वैल्यू सिर्फ उसके rank से जानी जाती है, इंसान की कोई वैल्यू नहीं है साथ।